पश्चिम बंगाल में बीरभूम हिंसा पर सियासत तेज हो गई है। कि उनके हाथों में बम थमा देती है। के नाम पर वोट लेती है लेकिन उनको ना शिक्षा और ना कलम देती बलकि उनके हाथों में बम थमा देती है। जो भी बीरभूम में हुआ उसकी हमकडी निंदा करते हैं। सत्तारूर हत्रिनमूल कॉंग्रेस के पंचायत अधिकारी के हत्या का संभवत, बदला लेने के लिए मंगलवार को बीरभूम जिले के बोगतुई गाव में आठ लोगों को जिन्दा जला दिया गया। मृतकों में ज्यादातर महिलाएं और बच्चे शामिल थे। इस घटना को लेकर देश भर में रोश व्याप्त है और पश्चिम बंगाल में मुख्य विपक्षी पाथी भाजपा राज में राश्ट्रपती शासन लगाने की मांग कर रही है। पश्चिम बंगाल के बीरभुम जिले के बोगतुई गाउं में हुई हत्याओं के सिलसिले में त्रिनमूल कॉंग्रेस, टीमसी, रामपुरहा टेक के प्रखंड ध्यक्षन आरोह हुसेन को गुरुवार को गिरफतार कर लिया गया। एक वरिष्ट अधिकारी ने कहा कि इलाके में संभावित अशांती के बारे में इस्थानिय लोगों के आशंका पर ध्यान नहीं देने के लिए मुख्यमंत्री मम्ता बनर जी ने उन्हें गिरफतार करने का निर्देश दिया था। एसाइती स्थेट के लिए वनी है और वो उसकी चार्ट कर लिया आप पार्लेमेंड में बेराकि की जरमाई की दिए दिख़े जो कुछ बहां पर हुआ है वो इस बात को दशाता है इस बात को बताता है कि चाहे कोई पॉलिटिकल पार्टी हो वो उस स्टेट के उस परदेश के मुसलमानों को अपने फुट सोल्जर्स की तार इस्तेमाल करती है वो उनकी उनके नाम पर ओट तो ले लेती है और उनको अपना फुट सोल्जर्स बनाती है उनको ना सिक्षा देती ना खलम देती बलके उनके हाथ में बम देते हैं और उसी लिए आज आज आप देख रहे हैं कि बंगाल में एक ही पार्टी के दो ग्रूपों में इतना बड़ा हादिसा हुआ आठ से ज्यादा लोगों की मौत हुई जिसमें बच्चे भी मारे गए तो ये इस बात को बताता है हम जिस बात के लिए हम लड़ रहे हैं मायम पाठी के मुस्लिम लीडर्शिप को बनना चाहिए बालके आपको तो फूट सोलजर बना दिया गया आपके हाथ में बम दिया गया आपके हाथ में खलं देने की जग़ा आपको तलवार और बंदूख दिया जा रहा है तो इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि जो बंगाल में हुआ है वो कंडेमनेबल है इस्टेट गौवर्मेंट वहां की उस वाइलेंस वो कंट्रोल करने में नाकाम साबीत हुए और पूरा देश जानता है लोग जानते हैं कि वो एक साइन्ड माफिया और यह तमाम इलीगल एक्टिविटीज का एक ओक्यू जगडा है और इसलिए यह सब तमाशे वहां पर हो रहे हैं और हाइली कंटेमनेबल है वो जो भी वाइलेंस हुआ है आपको ऐसा लगता है कि जिस तरीके से वहां गवर्णर इस्टेट्मिन देते हैं उनको यह बनाया जाता है कि वो पीजिटीज का एजिंडा चला रहे हैं या फिर जिस तरीके से एक स्टेट देखिए वो गवर्णर साब को अपनी गवर्णर की डूटीज करने की जरूरत है। वो पॉलिटीशन नहीं है। मगर मेरा मानना यह है कि हम जब मुस्लिम एडर्शिप बनाने की बात करते हैं तो यह सेकुलर पार्टीज वहाँ पर उनको अपने फुट सॉल्जर सी तरह इस सुचना चाहिए जो सेकुलर पार्टीज का राग गाते रहने 24 घंटे जो वहाँ पर सोशल एकनोविक इंडिकेटर्स हैं हमने बंगाल की चुनाव में कहा था कि मुसल्मानों के सोशल एकनोविक इंडिकेटर्स सबसे खराब हैं और आज आज आप देख रहे हैं कि क्या हो ने ने देखिए मरने वाले तो मर गए घर जला दिये गए एक का खतल होता है तो फिर काउंट उसके जवाब में और आट लोगों को क्यूं मिरती हों के उनको मार दिया जाता है घर जला दिया ते और अवरते मरती हैं तो यह तो कंडेमनेबल हैं ना मगर एक लाजर आट कोश्प्रिम कोट läuft ने कहा है कि हियरिंग की ड्रेट का सुप्रिम कोट ने का किया मैं तूप्रिम कोट-उसक अरे बराबर उम्मीद पे दुन्या खाले है पमारा आखरी कोट है और सुप्रिम कोड जो सुनवाई करेगा सउनवाई